के रूप में बनाना ये हम सबकी सामूहिक जिम्मेवारी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 दिसंबर को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए विकसित भारत एट द रेट 2047 युवाओं की आवाज योजना को लॉन्च किया।
साथियों, आज दुनिया की आबादी तेजी से बुजुर्ग हो रही है
इस योजना का लक्ष्य देश की आज़ादी के 100 साल पूरे होने पर देश को विकसित राष्ट्र बनाना है। इस उद्देश्य को पूरा करने में युवाओं की अहम भूमिका होगी, लिहाजा देश भर में तमाम वर्कशॉप आयोजित की जाएंगी।
और भारत देवियों और सज्जनों, आज
कार्यक्रम के दौरान पीएम ने देश भर के राजभवनों में आयोजित वर्कशॉप में यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर और संस्थान प्रमुखों को संबोधित किया।
विकसित भारत के संकल्पों को लेकर बहुत ही अहम दिन है। मैं सभी गवर्नर्स को विशेष बधाई दूंगा कि उन्होंने विकसित भारत के निर्माण से जुड़ी इस वर्कशॉप का आयोजन किया है। देश की युवा शक्ति को दिशा देने का दायित्व जिन साथियों पर है, उनको आप एक मंच पर लाए हैं। शिक्षण संस्थानों की भूमिका व्यक्ति निर्माण की होती है और व्यक्ति निर्माण से ही राष्ट्र निर्माण होता है। हमें देश में एक ऐसी अमृत पीढ़ी को तैयार करना है जो आने वाले वर्षों में देश की हमें देश में एक ऐसी अमृत पीढ़ी को तैयार करना है जो आने वाले वर्षों में देश की कर्णधार बनेगी, जो देश को नेतृत्व और दिशा देगी।
अपने संबोधन के दौरान PM modi ने कहा कि हमें देश में एक ऐसी अमृत पीढ़ी को तैयार करना है जो आने वाले वर्षों में देश का कर्णधार बनेंगी।
हमें देश के एक ऐसी नौजवान पौध को तैयार करना है जो देश हित को सर्वोपरि रखते, जो अपने कर्तव्यों को सर्वोपरि रखें। इतिहास एक ऐसा कालखंड देता है जब वो अपनी विकास यात्रा को इतिहास एक ऐसा कालखंड देता है जब वो अपनी विकास यात्रा को कई गुना आगे बढ़ा लेता है।
प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि ये भारत के इतिहास का वो कालखंड है जब देश एक क्वांटम जंप लगाने जा रहा है।
ये एक तरह से उस देश का अमृतकाल होता है। भारत के लिए ये अमृतकाल इसी समय आया है।
ये भारत के इतिहास का वो कालखंड है जब देश एक क्वांटम जंप लगाने जा रहा है।
We all want India to be the Vishwaguru of the world.
वहीं इस अवसर पर झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा कि 2047 का सपना भारत के सर्वांगीण विकास का है।
We want to become very powerful economically as well as in every
सर्वांगीण विकास का मतलब है भारत सभी क्षेत्रों में चमकना चाहता है।
not to dominate. We all want India to be the Vishwaguru of the world. We want to become very powerful economically as well as in every field, not to dominate the world, but to help the world. That is the prime aim of us that we have shown it during the COVID-18 as uh, the pandemic, pandemic has uh, affected the whole world. We, our scientists invented the vaccination and our Prime Minister, the visionary leader, Narendra Modi ji has given this vaccination to the poorest countries also.
के रूप में बनाना ये हम सबकी सामूहिक जिम्मेवारी।
वहीं PM Modi ने कहा कि हमारे आसपास ऐसे कई देशों के उदाहरण हैं जिन्होंने एक निश्चित समय में इतनी लंबी छलांग लगाकर अपना विकास किया है।
साथियों, आज दुनिया की आबादी तेजी से बुजुर्ग हो रही है
इसीलिए मैं कहता हूं ये भारत के लिए सही समय है। हमें इस अमृतकाल के हर पल का लाभ उठाना है। हमें एक भी क्षण नहीं गंवाना चाहिए।
और भारत।